हालो फ्रेंड्स वेलकम टू एस अकेडिन तो फ्रेंड्स एंट्रेजी राट और फिंगर टिप्स के लास्ट वीडियो में हम लोगों ने खतम किया था आज किस वीडियो में हम लोग न्यू चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं वह है आपका दा लिविंग वर्ल्ड क्लास 11 क पर फिल्ट को कि तीम्स मुफ करते हैं करते हैं और विडियों करना श सबसे पहला हमारा हम कोष्चन है क्चरिम नम्बर वन वाट्ilities व फोट तौई आइसके ढहले हैं कि नीचे दिया कि इनक्रीश्टीक को Wijए इन में से कॉन सी को भॉट कि होता हैसरों मास थिक्रीज़ इनस Э्डेच को होता कोई? इनक्रीजिन मास ठीक है पहला तो होगे इनक्रीजिन मास और दूसरा वह होता है आपका इनक्रीज इंक्रीजिन इंक्रीज इन नंबर इन इंडिविज्व ठीक है अब आता है मां नेक्स कोश्चन कोश्चन नंबर टू में तो देखें यहां कोश्चन नंबर टू में क्या है इन प्लांट इन इनिमल सब्कर्ण की होदा जाकत जायगा है disrupt जब खालो जाय में में क्या हो जाएगा यहां अब टू सब्सक्त हुप यह फिए 16 अस्टेज हो तक ही हो इनिमल में से एण क्या क्या हो जाएंट तो नहीं होगा यहां पर क्या हो जाएगा इसको हमको मैच करना है और इसमें से हमको करेक्ट ऑप्सन सेलेट करना है ठीक है तो देखें सबसे पहले क्या है प्लानेरिया प्लानेरिया में क्या होता है तो देखें यहां ट्रू रिजनरेशन होता है तो देखें यहां कि एक क्या हो जाएगा फोर तो देखें एक पर कहा है यहां है यानि कि फंजाई फंजाई क्या होता है फंजाई में हमारा जो होता है क decor is a sexual sports से होता है यहानि कि sexual asexual sports से यहानि की be का होindest two ठीक है बी सबस्तों में इस्ट में जो होता है वह तो हो ता है आपका बड़िंक के दोरा को यह क्या हो जाएगाチャ के ड्रीक है और यहानि कि तो तो दोनों होगा तो देखें 2 & 5 यहां दोनों है एंड C का 3 है अमीवा वे जो होता है वाइन रिफिजन के द्वारा होता है तो इसमें क्या हो गया यानि कि 3 कंसर आगे भी ठीक है अब आते हमां नेस्स कोश्चन नंबर 4 में तो देखें यहां 4 में क्या है The Statement Nothing Lives Forever Yet Life Continuous Illustrates the Role Of मतला हमें बोला गया है कि Life जो है हमेशा के लिए नहीं होता है Nothing Lives Forever मतलब कुछ भी Forever के लिए नहीं होता है बट Life Continuous होता है यह किस चीज को illustrate कर रहा है इसका रोल है यह तो यह रोल है आपका रिप्रोडक्षन का क्योंकि एक इंडिविज्युल का बात करें तो उसका देथ होना कमकर रहे बट अगर कोई स्पेसिज का हम बात करें तो क्या कोई लाइफ का बात करें तो वह continuous होता है क्योंकि एक individual जो है groups consist of organism which multiply by fragmentation, मतलब हमें बोला-गया है, इन में से कौन सा organism जो है, जिसमें कि fragmentation से organism जो है, reproduce करता है, मतलब multiply करता है by the fragmentation, तो देखिए, उसमें सबसे पहला तो आपका आ जाता है, fragmentation में सबसे फ़हले फंजाई होगा, फंजाई जो होता है, फ्राग्मेंटेशन फ्रीटएस्टेशन फिर आपके आ जाता है एलिप सरफ या से फरलोई हुगा है फिर ङूंण से इसमें से कौन सो और मेरी प्रडूस नहीं जोह पीस अथरा यह थी जोह थे चंटे में तुम्हें के नॅश्यन रहें है रीक अलश्यन्ओक गरेंद बिंदेश चंटेरी हूटे है अवी लिविं और इंडिविंग ये प्रोपी चेले नहीं कर सकते हैं तो गर्लीक्रॉट सटेटमेंट नहीं करसकतें क्योंकि यह जो है फिर ब्रकर भी और नहीं कर सकता है इसलिए हम उसको जो है defining character नहीं consider करते हैं for living organism तो यह क्या होगा यह correct statement है फिर देखे statement two there are many living organism which do not reproduce example news, बर्करवे, infertile human couples एक सकते हैं स्टेटमेंट नहीं करते हैं कि इसका एक्सेप्शन भी होता है इसलिए इसका गया बोथ चूर्प करेक्ट अब आ अब आते हमारा नेच्स को सब्सक्राइब क्बाइब यहां है वीच ऑफ दे फॉलोईंग स्टेटमेंट रिगारदिंग दर रिस्पॉंस अफ लिविंग और उगनीजिन ट्व इस गतला है इन में से कौन सा स्टेटमेंट जो है वह करेक्ट है रिगारदिंग दर रिस्पॉंस ऑफ दर लिविंग और उखनें टु दा इसी को हम लोग करते हैं इन्वोर्मेंट के राउंड जो है वह अपने आपको रिस्पॉंट कर सकता है यह यह पर सारे रिस्पॉंट कर सकते हैं और इसके बाद देखें रिस्पॉंस टु इस ट्री प्रपटी यह भी कहा है करेक्ट है यह बात है नेक्स को स्ट्रीन नमर नाइन में यहां है रीड़ फॉलोईंग स्टेट्मेंट और सेलेक्ट वन्स यह स्टेट्मेंट दिया और शाहिए नि सिर्ट करक्त है कि दिविचेंन सिर्ट्री घंघ है टीमित है क्यों सब्सेंच हर डेक्षण ही sits चैनल आपली 2 है वो जो है उसको हम लोग सब्सक्रीज़ कर सकते हैं शैट मझाएं चाहि लेकिना पा सब्सक्राइब रियेक्षण में लेकिन इंसाइड दा लिविंग और गनिजम नहीं होते है तो यह क्या होगा थे क्या होगा ठीक है आगे देखे रिस्पॉंस टु इस्टीमुलाई इस प्रफाइनि प्रपर्टी अप देविंग और इसमें भी आपने देखा था कि कहा तो यह भी क्या स्टीमेंट करेक्ट है यानि कि रिस्पॉंस टु इस्टीमुलाईज होता है उसको हम लोग मांते हैं प्रफाइनिग प्रपर्टी अप देविंग और यानि कि तीनों स्टेट्मेंट क्या है करेक्ट है यानि कि नायन का अंसर क्या जागा डी वन्टू ठीक है अब आता है मां नेस्स कोस्टन कोस् इसके वेसिस पर तो देखें रिप्रोडक्शन पर नहीं कर सकते क्योंकि आप आपने देखा कि कुछ जो लिविंग और रिप्रडूस नहीं करता है जैसे कि मूल्स हो गया हनी वीज हो गया फिर इंफर्टाइल कपर्स हो गया यह तो नहीं होगा ठीक है उसके बाद देखे इंटर्नल लिविंग में होता है इसको भी आप नहीं ले सकते हो फिर आता है इंट्रेक्शन इंवर्मेंट इंवर्मेंट जो है वो जो differentiated नहीं करता है और डि होता है आपका responsiveness साफ़ाइक करता है नहीं होता है कितना जल्दी रिस्पॉर्स करता है कितना एचछे तरीके से रिस्पॉंस करता है वह ही जो है करता है only from the living to not living टो Northern cancer कि आजागा दी अब आता हमाँ next question question n mẹ यहां है which of the following the default of the setting which of the following sets出 not containing kedмы आगया है कि defining property of the living organism है तो देखे सबसे पहला क्या है growth है तो और reproduction है तो growth and reproduction जो है वो defining property नहीं होता है metabolism and cellular level organization यह होता है ठीक है उसके बाद response to stimuli and consciousness यह भी होते हैं तो यह क्या हो गया 11 concept ठीक है अब आते हमाँ next question question number 12 में ठीक है तो question number 12 यहां क्या है which of the following is the correct representation of the organization level in the living organism मतला हमें बोला गया है इं में से concert जो है correct और गर्णाजेशन है अब the living organism तो देखें अगर correct ऑगनाजेशन के बाद करें तो सबसे क्या होता है कोई atom होता है यानि की atomic level होता है सबसे पहले एटम हो जाएगा फिर एटम से क्या बनता है मॉलीक्यूलर लेवल पर मॉलीक्यूलर लेवल के बाद हम क्या कर सकते हैं इसको सबसेलूलर लेवल सबसेलूलर मतलब सेलूलर से पहले होता है उसको करते हैं सबसेलूलर सब सेलूलर लेवल, फिर आ जाएगा इसके बाद आपका सेलूलर लेवल, सेलूलर लेवल के बाद आ जाएगा टीसू लेवल, उसके बाद आ जाएगा ओर्गिन सिस्टम, उसके बाद आ जाएगा इंडिविजुल, ठीकर देखें, एटम से मॉलिक्यूल बनता है, और डिफरेंट सिस्टम बनाएगा और और बनके इंडिविजोल बनता है तो यह हो गया तो यहां पर है और यहां पर ठीक है अब आता हमारे से question number 30 में क्या है that is the branch of the science dealing with the identification nomenclature classification of organism मतलब है बोला गया है कौन सा branch of the science है जो कि deal करता है with the classification identification and nomenclature of the organism तो वो है आपका taxonomy taxonomy जो है वही deal करता है with the identification nomenclature and classification यानि 13 cancer के आगे है अब आते हमां next question question number 14 में यहां है first step of taxonomy is मतलब मैं बोला गया है taxonomy का first step क्या है तो वो है आपका identification identification identify करेंगे फिर फिर उसको हम लोग क्या करेंगे characterize करेंगे उसका classification ऐसे ही आता है तो सबसे पहला जो आता है उसका उसमें आता है आपका identification तो देखिए identification कहा है यहां description of the organism नहीं identification of the organism यानि 14 cancer क्या हो जाएगा B first step of taxonomy होता है identification ठीक है अब आते हमां next question question number 15 में यहां ICBN मतलब मैं बोला गया है ICBN क्या है तो वो है आपका international code for botanical nomenclature तो देखिए अब आते हमां next question question number 17 में यहां मतलब मतलब में बोला गया है लिनियन सिस्टम क्लासिफिकेशन जो था वो किस चीश पर बेता है तो वो था बेस्ट आपका morphological characters यानि कि 17 अशर क्या जाएगा A ठीक है अब आते हमां next question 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 number 18 में यहां है most names in biological nomenclature of the living organism are taken from which language मतलब हमें बोला गया है कि जो biological nomenclature है उसमें most of the living organism का किस language से जो है नेम लिया गया था तो वो लिया गया था आपका Latin जाज़तर बड्स जो होते हैं लिए लाटिन से लिया जाता है क्योंकि यह इसको dead language माना जाता है इसमें कोई ज्यादा changes के scope नहीं है इसलिए हम जातर बड्स लेते हैं वो लैटिन से लेते हैं इसका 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 नाम जो है वो लैटिन से दिया गया क्यों तो मैंने अभी आपको इसलिए हम इसको जो यूज करते हैं वो लैटिन नेम्स यूज करते हैं यानि कि 19 का जाएगा सी डेट लैंग्वेश ठीक है अब आता है मैं नेक्स कोस्टेंबर 20 में यहां है इन दा बायनोमियल सिस्टम ऑफ टैक्सोनॉमी डेवलप्ट डूरिंग देटीन सेंचुरी बा यूज करते हैं दूसरा बड़ आता है वह आपको डेनोट करता है इस पेसिस को डीक है अब हमाइं नेक्स को संब्सक्राइब लोगोजिकल नमिनक्रेश का इसके बारे में तो देखे पहला यहां क्या है बाइलोजिकल नेम्स आर आइधर डिराइब फ्रम लैटिन लैंग्वेज और यह क्या गया गया जो जितना भी नॉमेंगेचर होता है आपका उनिवर्सल सिस्टम में वह उसमें से जो वर्ड नेम लिये जाते हैं वह लैटिन से लिया जाते हैं ठीक है उसके बाद देखे सेकंड यहां है फिर्स वर्ड ऑफ द वायोजिकल नेम रिपरेजेंट जीनस वाइल द इसेकंड नेम डिनोट यह यह और वह जो जो यह बहुत आगे स्टेटमेंट देखते हैं आगे यहां पर क्या है आगे अगला स्टेटमेंट है यहां पर सी म है कि जब बाइलोजिकल नोमेंट लिखते हैं उसमें क्या होता है इसको यह जो है वो रिप्रेजेंट करता है इसका लैटिन औरीजिन का तो यह क्या है यह क्या होता है कि आप सबसे पहले क्या लिखते हो यहां क्या है इसमें से हमको सेलेक्ट करना है कि कौन सा ओप्सन जो है वो करेक्टली रिटेन है और बायोजिकल नोमेंट लेचे तो देखें सबसे पहले यहां क्या है है होमोशकीं दोनों जो है वो क्या लिख्ञा गया है क्या है तो फाली में जो है और यह क्या है यहांritos यह सिंप यहां पर सबसे पहले यह क्या है करेक्ट है यह जो है यह करेक्ट है ठीक है अब आता है हमारे नेस्ट कोशन सबसे पहले स्टेटमेंट नहीं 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 दोनेट करता है वो दिनुट करता है यह जो है जिसने उसको सबसे नाम दिया थो उसका साइंटिस्ट का नेम होता है ठीक है तो यह तो नहीं होगा ठीक है नेम सुट वे रिटेन इन दर रिवर्स भी नहीं यह भी गलत हो गया ठीक है दे लेटर एल सिग्निफाइज अ सबसेज के बाद सबसेज आता है तो सबसेज को डिनुट करता है दूसरा सबसेज होता है तीसरा जो होता है वो सबसेज को डिनुट करता है यानि कि 25 का जाएगा सीज सबसेज ठीक है अब आते हमारे नेक्स को सबसेज में यहां है क्लासिफिकेशन सिस्टम है इसको कोई मतलब नहीं है डू क्लारीफा और तुलिस्टम में और और थीम यह का है करेक्ट है थीक है तो अब आते हमारे नेस्स प्रक होल नेम कोई नहीं बोला गया है कि प्लांट औप्जेक्टिव क्या है तो देखेगे सबसे पहला इस्टेडीट को में फ्लोरा को स्टेडी करने के लिए एक यूनिक नाम हो जो कि सारे वर्ल्ड में असे प्लेटिविए तो इसी के लिए तो यह क्या है करेक्ट है तो प्रोवाइड अमेठीट एफ फॉर इंटि क्लासिफिकेशन का में फंक्षन क्या है तो देखें में फंक्षन जो था वह था कि डिफरेंट ऑर्गिनिजिम के बीच में रिलेसंसी बताना ठीक है तुद्धें सबसे परेंगे है स्टाटि जिए ग्राफि नहीं उसके बाद है लोकेट प्लांट्स नहीं इससे कोई मतलब तो यही में रिजन था इसको स्टाबिश करने का यानि कि 28 आंगे है सी अब अब आधा हमाँ नेक्स कोश्चन कोश्चन में में यहां है हूरोड स्पेशिज प्लांटरं रम रबेसिच फर ट्लासिफिकर सान अब बोला गया है कि इस प्लांटरं जो है वो किसके दोहरा सब्यान तो वह था आपका कॉर्छ लिनियस को यह जो लिखा गया था सब्सक्राइब एक कॉर्ड लीनियस ठीक है आते हैं लिख एक सब्सक्राइब उसक्राइब बोला गया है इन में से कौन सा बुक जो है वो लीनियस के द्वारा कंट्रिब्यूट किया गया तो वह था आपका शिस्टेमा नेचुरी जो है कालेस के द्वारा लिखा गया था यानिके 31 कंसर क्या हो गया है के सिस्टेमानेचुरी खिले अब आधा है फूरसीन बीडिया तो दिया गया था तो वह दिया गया था आपके फिलकम बॉटानिका में जिव् dozens आcl में यानि कि फिलोसिफा बोटानिका ठीक है अब आते हमां नेक्स कॉस्टों कॉस्ट नवर 33 में यहां है लीनियस डिस्क्राइब 5900 स्पेसिज अपने कॉंसे बुक में जो है वह इंटिफाइब के तो वह था आपका स्पेसिज प्लैंटरम में जो कि दिया गया था यानि कि 33 अगया इंग्लिस नेच्रलिस्ट वोड तबुक हिस्टोरी का हिस्टोरिया जेनरलिस्ट प्लैंटरम एंड इंट्रोड्यूस्ट दवर्ड स्पेसिज वाज में बोला क्या है कि इंग्लिस नेच्रलिस्ट जो थे जो फैर उन्हों ने लिखा था एक बोक हिस्टोरिया जेनरलिस्ट प्लैंटरम एंड उन्होंने स्पेसिज बड्र को जो है फह स्थ एक प्यकर आपके औरывают कि जो होना यानि कि जॉन रे जो है उन्होंने स्पेसिज बढ़ दिया था और उन्होंने लिखा था हिस्टोरी का हिस्टोरिया जेनरल इस प्लैंटर है यानि कि थाटी-फॉर कांसर क्या गया है ठीक है अब आते हमां नेक्स कोश्चन कोश्चन नंबर 35 में यहां क्या है मैच कॉलम बन सबसे पहले क्या है सबसे पहले है यहां रविन करते हैं और यहां यहां नहीं है यहां नहीं है तो इसके बाद देखें डारविन वॉट यहां तो कि यानि कि यहां भी यहां भी का तू ठीक है तो फाइदर अफ बाथ झैब निफ वाटव जो हम कहते हैं वुग आते हैं यानिकि सी नमा थाटिस्ण को थीक है तो यहां थी का क्या हो जागा 40 फादर ऑ्मेडिशीन निफ के छो गदने बार में इनकरेक्ट स्टेट्में परताना है तो देखिए सबसे पहला क्या है यहां है इस बीडिल करता है यह एक दम करेक्ट है ठीक है उसके बाद देखे इस बेस्ट ऑन देश्ट आप सब्सक्राइब करते हैं यहां पर बोला गया है कि स्पेसिज जो बीट नहीं इस पेसि गया है कि टैक्सवनमिक काटेग्री क्या होता तो तो सSon को हम लोग कहते है जो चाहिए कहा है यानी कि 37 कंसर क्रते थिक है बाद हम हुआ नेस बस फर्ट नेंमा ऐसे एटेट जिए कटैक्सेइगरी में होता है उसको है स्लना है तो question number 39 में question number 39 यहां क्या है the term taxon is used for मतलब हमें बोला ग्या है term taxon जो होता है वो किस चीज़ के लिए यूज होता है वो यूज होता है taxonomic category लिए तो taxonomic category क्या होता था एक कोई भी level होता था in the taxonomic hierarchy तो या प्रविर कोई रैंक या फिर लेवल जो होता है उसी को कहते हैं हम लोग टाक्स ओंट तो तरीक है अब आते हमाइब नेस्स कोश्टन कोश्टन में यहां है डीच टंब कैन वी यूज फॉर एनी टाक्सवनामिक रैंक मतलब हम बोला गया है कॉंसा टंब जो हम रूज कर सकते ह है आपका क्या है औ exactement है वह होता है तो वा होता है अपका है सबसे बाद जी ना सा इसी करके आगे आता है ठीक है तो यानि कि 41 कांसर क्या जाएगा इस पेसिस ठीक है अब आता हमारे क्योंसा स्टेट्मेंट जो है वो करेक्ट नहीं है तो देखिए सबसे पहले स्टेट्मेंट हम यह पढ़ते हैं बाइड़ाइबर सिटी इस अप्राइटी ऑफ लाइफ फॉर्म्स डिफाइड डिफरिंग इन मॉर्फोलोजी अनटॉम्स अड़ाइबिट्स टीक है यह क्या ह यह सब इसी ब्रांच प्रींख इन पर इसिव करते हैं टीक है क्लासिफिकर्स डिफिकर्षाण इस ब्रांच बाइलोग क्लाइफिकर यह किया जाता है इनकर्ट कोशेंग में हो गए यहां हैThe पिंस्ट करता है नेचर को को फीट यूनिट हो मैं यह मैं वहुला गया है एमंग्स एक टैक्स होन जो करता है नेचर में वो क्या है तो यह क्या होता है और सारी के तरह प्लम करते हैं तो यह क्या हो जा घृयीकृषण प२ुब तो इसका पॉपूलेशन जो होता है जब तक इंटर ब्रीडिंग होता है जब तक हम लोग उसको पॉपूलेशन नहीं का सकते हैं जब आपस में organism जो है species के अब तब तक interbreed नहीं करते हैं तब तक हम उसको species नहीं कर सकते हैं जब एक दुसरे में interbreed करना start करेंगे तब ही उनको हम लोग species करते हैं यानि 45 गांसर क्या जाएगा be interbreeding ठीक है अब आता हमारे next question question number 46 में यहाँ है in biological terminology a group of similar organism which are capable of interbreeding and producing fertile offspring is called तो अभी देखिए यहां पर मैंने आपको बताया था कि true species जो होता है उसका population क्या होना चाहिए interbreeding होना चाहिए तो यहां क्या है interbreeding के बारे में ही हमने बोला गया है और producing fertile offspring तो यह कि हो जाएगा यानि कि हम लोग नाम लिखते हैं कि मैंजी फिरा इंडिका और मैंजी फिरा फर्स्ट वर्ड यानि कि यह क्या है जीनस है यह जो है मैंजी फिरा जो है वो जीनस है यानि कि 47 का अंसर क्या हो जाएगा बी जीनस ठीक है अब आते हमां next question question मैं बोला गया है और किस चीज का गुरूप है और तो वह है आपका इस पीसिज अगर हम बोले जीनस क्या होता है जीनस होता है ग्रूप अप स्पीसिज यानि कि 48 कंसर क्या जाएगा सी स्पेसिज ठीक है अब आते हमां next question question करेंगे तो वह होता है उसका ग्रूप जो बनता है वह होता है जीनस यानि 49 कंसर क्या जाएगा सी जीनस ठीक है अब आते हमां next question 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 number 50 में तो देखिए यहां पर क्या है सेलेक्ट इनकरेक्ट स्टेट्मेंट विथ रिस्पेक्ट टू टैक्स ऑन जीनस मतला हमको जीनस के इसके पास एक से जादा स्टेट्मेंट होना चाहिए लेकिन देखिए ऐसा कोई जरूरी नहीं कि एक से ज्यादा होना ही चाहिए अगर नहीं होता है तो इसमें अगर हम माल लेजे एक जीनस में एक ही इस पीसिज को रखना है तो वैसा भी हम कर सकते हैं समय इसा कोई लिमिटेसन नहीं कि एक से ज्यादा होना ही होना चाहिए यह कहां स्टेट्मेंट इनकरेक्ट स्टेट्मेंट है बाड़ टैक्स ओन जी यह कहें करेक्ट है यह सारे जो होते हैं उनका नाम पहले खें था लिए शोलनींड चीलिय एकांपन inhac टर्मेंट फइंड एक जेंस लसारे जो है जैनस्स हैं तो यह कहा है स्टेट्मिंट करेक्ट है तो सब्सक्राइब कर दिएगा और अगर हमारे चैनल पर पहली वार विजिट कर रहे हैं तो हमारे शाइब को सब्सक्राइब कर लिजेए क्योंकि हम लोग ऐसे हैसे ऐसे कंटेम्स आपके लिए लाता है रहते हैं तो क्लिए से वीडियो में इतना ही थैक्स वाचिंग